नमस्कार, मैं संजय सनम, यूट्यूब के सभी व्यूवर्स का हृदय से अभिवादन। व्यूवर्स, सोशल मीडिया से एक क्लिप अभी हमारे पास आई है। उस क्लिप को देखने के बाद मन में बहुत सवाल उठ रहे हैं। मामला बहुत गंभीर है। अध्यात्म संस्कृति का मजाक उड़ाने की कोशिश हुई है। दिल्ली के प्रीत विहार, विवेक विहार में स्थित हनुमान जी के मंदिर में के बेसमेंट में अश्लील मूर्तियों का निर्माण और अश्लील मूर्तियों को लगाए जाने की कोशिश। नग्न मूर्तियाँ दिखाई दे रही है उस क्लिप में और काम क्रीड़ा करती हुई उन मूर्तियों का वहाँ पर निर्माण हो रहा है। ये बहुत विचारणीय प्रश्न है। हनुमान जी का मंदिर यानी सनातन संस्कृति पर यह प्रहार है और कौन लोग कर रहे हैं ये जानना बहुत आवश्यक है और ये प्रशासन की भी बड़ी जिम्मेदारी बनती है कि किसी की आस्था पर अगर कोई इस तरह से खिलवाड़ कर रहा है और इस तरह से अश्लील मजाक कर रहा है तो उस पर उचित कार्रवाई हो। उस क्लिप में आवाज़ थी एक युवक की और उसका बिल्कुल आक्रोश था, बहुत साफ था। विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल की तरफ से एक चेतावनी दी गई है कि ये जो कोई भी कर रहा है उसे बख्शा नहीं जाएगा और बिल्कुल ये होना भी चाहिए, क्योंकि किसी भी मज़हब का मजाक उड़ाने की आज़ादी किसी को नहीं मिलनी चाहिए। ये दिल्ली के प्रशासन का दायित्व बनता है और हाथ जोड़कर मेरी विनम्र अपील है व्यूवर्स, उस क्लिप को हम नहीं दिखा पा रहे हैं, इतनी अश्लील है वो क्लिप कि हम उसे इस अपनी आवाज़ के ऑडियो के साथ हम उसे नहीं जोड़ सकते। आप ये समझ लीजिए कि जब हमारी मर्यादा, हमारी गरिमा हमें अलाउ नहीं करती, तो फिर जिन लोगों ने ये साजिश की है उन लोगों ने एक पल भी नहीं सोचा कि हनुमान जी के मंदिर में, राम के मंदिर में या किसी भी मंदिर में क्या इस तरह की अशालीन, इस तरह की अश्लील मूर्तियाँ बनाई जा सकती है लगाने के लिए, या वहाँ पर निर्माण भी हो सकता है, तो क्यों हो सकता है, ये सवाल है। और इसका जवाब निश्चित रूप से प्रशासन को भी खगालना होगा। और ये करोड़ों श्रद्धालुओं की भावनाओं के साथ एक मजाक है और इसके लिए हमने सोशल मीडिया पर अपील की है। दिल्ली के जो लोग प्रीत विहार और विवेक विहार के आसपास रहते हैं, वहाँ पर हनुमान जी के मंदिर में वो भी जाकर के देखें कि बेसमेंट में क्या उस तरह का निर्माण हो रहा है, क्या उस तरह की कोशिश हुई है। अगर हुई है तो प्रशासनिक अधिकारियों को सूचित करें। कोई भी तरह का आक्रोश खुला न जताएं, प्रशासन के पास जाएं, कानून व्यवस्था के पास जाएं और उनसे निवेदन करें कि वो आएं और समुचित कार्रवाई करें। इस क्लिप को देखने के बाद मन में आक्रोश हुआ और आप तक पहुंचाया है। बहुत बहुत आभार, नमस्कार।